आपको अपने यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत साहर करता हूं मेरे प्यारे दोस्तों उभी करता हूं आप सभी अच्छे देंग से अपने गर में रह रहे होंगे और अपना प्रहाय काय करम आगे जाए रखे होंगे आज मैं आप लोग के सामने प्रॉणाउंस ले के आया हूँ तो देखिए प्रॉणाउंस में जो वीडियो हैुदा ओसे आपके लिइए सेवंध लास वालों के लिए हैं एड़ लास वालों के लिए हैं याद धोगा मैंने आपको singular plural प्राया था, gender change प्राया था, उसमें एक बजन से बहुवच्छन के हम लोग mouse करना हम आपको नहीं बताए थे, noun का तो एक बजन से बहुवच्छन करना बताए थे, gender change करना बताए थे, लेकिन हमने आपको pronounce का singular to plural करना हम प्रोणाउंस का सिमिलर से प्रूरल करना पढ़ना है तो जब तक आपको पता नहीं होगा कि प्रोणाउंस क्या है तब तक आप एक बजन से बहुत बजन कैसे करेंगे प्रोणाउंस क्या होता है इसको हम लोग बोलते हैं सरवनाम क्या बोलते हैं सरवनाम आपको क्लास 10 के अंदर आपको स्रवनाम क्या है यह पूछने वाला है इसका यूज करके इंदर तो प्रोणाउंस क्या है पूछेगा विशेश का 7-8 में और 9th class और 10th class के अंदर प्रोणाउंस का changing कहेगा आपको आई का change करिए his his boy का change किजिए तो जब तक आपका यह बेस्ट प्रोणाउंस का आपको नहीं आएगा प्रोणाउंस होता क्या है तब तक आप इसके बारे में जान नहीं सकते हैं इसके बेसिक से पढ़ना आपको अनिवार रहे हैं अब्जेक्ट हू बहू प्रोणाउंस क्या है वाड़िज प्रोणाउंस ऐसा 9th और 10th में पूछेगा लेकि 9th में आपको पूछेगा कि इस subject का object में बदलिए subject का भर्व क् पूछ सकता है इसलिए आपको पढ़ना ये जरूरी है तो सर्वनाम क्या है किसी व्यक्ति बस्तु अस्थान या जनवरों के नाम को हम क्या बोलते हैं गलत बोल दिया मैं उसको हम नाउन बोलते हैं वैसा सब्द जो संग्या के बदले में आता है उससे हम क्या बोलते हैं सर कि प्लेस deeper is a word which is used in place of a noun वयसा सब जो संग्या के बतले में आता है उससे हम क्या बोलते हैं प्लेस्म is लिखा हुआ है उसको पढ़ने के आपको ज़रुवत नहीं मैं जितना जितना प्रहा रहा हूं से उतना ही पढ़ना तागा प्रणावन्स का डेफरेशन कहें क्लास नाइन्थ में टेंथ में डेफरेशन नहीं आएगा अले पास आपको आना चाहिए यह क्लास 7 और 8 में मुख पाला है प्रशनल प्रणावन्स क्या है आपको प्रशनल प्रणावन्स नाम से प्रशनल मतलब किसी व्यक्ति के विशें बोलता है अब प्रणावन्स that stands for a person or things is called प्रशनल प्रणावन किसी प्रशन के विशें में किसी थिंग किसी थिंग मतलब बस्तू के विशें बता रह अभी Brief amσω emerg के यूजी सघ्र तो परस्जन परण जिसमें वह पर संसर सकंड पर्षन आप यह हो गया घ्र्लksom pendri यह हो गया प्रूरल जाओ ख़ो को पर दने चैनल पर बारे बारें प्रूरल वह आउन का divs परफर्शन सब्यक्ट सब्जेक्ट और एक सब्जयक्ट क्या होता है वाक के सब्सक्ता को क्या बोलते हैं करता मतलब वाक में काम करने वाला है उसे हम क्या बोलते हैं करता बोलते हैं isub मतलब subject sub j is short form लिखा है object मतलब कर्म जो करता का फल जिसमें पढ़ता है उसे हम क्या बोलते है कर्म बोलते हैं मैं आम खाता हूँ खा रहा हूं तो आम खा रहा हूं आम क्या हो गया object हो गया तो वो noun के लिए था, यहाँ pronoun के लिए, तो first person subject में I होगा, अगर इसी का object में आना है, तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, हम I का me यूज़ करेंगे, ठीक है, तो अगर person के बारे हम कहें, object को जाने दिए, first person singular में I होता है, first person इसका plural में V होता है, क्या होता है, V होता है, second person similar में U होता है, और इसका plural में V क्या होता है, आपको U होता है, third person similar में क्या होता, he, see, it होता है, he रड़का के लिए, see, lucky के लिए, और it रड़की के लिए होता, और plural में क्या होता, आपको D होता, ठीक है, अगर आब walk sentence मिलेगा, आपको समझ कहें, ना walk मिलेगा, I am a boy, इसको प्लूरल में, तो we are boys हो जाएगा, तो I होगे, I का प्लूरल we, you का प्लूरल you, और he, she, it का प्लूरल क्या होता है, आपको दे होता है, first person singular में I, first person plural में we, second person singular में you, second person plural में you, third person singular में he, she, it, या कोई नाम, यहां कोई नाम भी हो सकता है, और plural में क्या होता है, आपको दे होता है अब इसी के अगर objective case में आ जाए object के रूप में यूज़ करना आ जाए तो I का object me होता है ये भी uses है इसलिए बिसेश पढ़ा रहा हूं में क्यूंकि जब आप sentence का similar से प्रूर करेंगे active से passive बनाएंगे तो passive में object form के रूप में आएगा इसलिए table most भी वी आए आपके लिए नहीं आएगा तो काम आपको चलने वाला नहीं है I का object me, you का object you, he का object him, she का object her, it का object it ठीक है अगर इसी का आजाए subject में we का subject है इसका object you us हो जाएगा, you का you होगा और दे का जिम हो जाएगा उमीद करता हूए table समझ गया होंगे आप अच्छा टेवल को दिमाग में इठा लेजिए first person, first person मतलब क्या होता है, first person मतलब जो बोल रहा है a person which refers the person speaking are the first person, जो बोलने वाला होता है, उसे हों क्या बोलते है, first person इसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो बोलने वाला यहां कौन है, मैं बोल रहा हूँ, इसे हम क्या बोलेंगे, first person बोलेंगे, क्या बोलेंगे, first person बोलेंगे, i है, we है, my है, our है, me है, us है, यह सब के सब क्या है, आपको, first person है, क्या है, first person, second person क्या होता है, आपको बाई, जिससे हम बात कर रहे है, person which refers to a person, second person, जिससे बात किया जाए, उसे क्या बोलते है, second person, जिससे मैं प्ढ़ा रहा हूँ, मैं first person हो गया, आपको प्ढ़ा रहा हूँ, बाता भी से कर रहा हो नो मैं, यह क्या हो गया, आपको second person कहलाएगा, जिस व्यक्ति से बात किया आता है, उसको हम second person कहते हैं, जो बोलता है, उसको हम कहते हैं first person, ठीक है, third person, जिसके बारे में बात किया जाए, third person क्या कहलाता है, जिसके बारे में बात किया जाए, वो कहलाता है आपको third person, जैसे मैं, मैं किताब के भी से, सरवनाम के भी से, मैं बा इन रहे ports क्मारा हो गें तो मैं उख्या को प्रसण हो सब्सक्राइब करता हूँ अथिबा समझ में, फर्स परसन क्या होता, स्गनाल परसन क्या होता, थर्ड परसन क्या होता, आप अच्छे से समझ गएंगे वुमीद क्रता हूं। ठीक है? उके? चलेवровасके बाद क्या आपको, बाई? इसके बाद क्या आपको दुसरा होता है reflexive pronoun क्या होता है आपको दुसरा reflexive pronoun reflexive pronoun में क्या आपको reflexive pronoun is the same as emphatic pronoun emphatic pronoun को जैसा होता है लेकिन thought size में differences क्या होते हैं आपको जैसे में myself himself, herself जैसे में I है I complete this job मैंने इस काम को swim समाप्त किया यह क्या होगया, myself क्या होगया आपको reflexive pronoun होगया क्या होगया, reflexive pronoun होगया it shows that a subject is itself attracted by the person receiver of an action, यह खुद ही काम करता है जैसे मैं खुद काम कर रहा हूँ आप खुद काम कर रहे हैं he injured himself, वो खुद ही अपने आपसे क्या होगया, injured होगया यह himself क्या हो गई हुगया reflexive pronoun हो गया यह myself क्या हो गई हुगया reflexive pronoun हो गया She is afraid of herself क्या हो गया आपने आप से कहा है वो afraid है आरे भाषन में तो क्या कर लाएगा यह आपको reflexive pronoun कर लाएगा फिर है आपको emphatic pronoun emphatic pronoun में क्या आपको आदा aller To convey emphases or noun we are some personal pronouns with self selves और इंफैटिक प्रणाउंस ठीक है दा संटेंस विल कंवे कंप्लीट मीनिंग थो दा टॉप करा जी I myself gave the copy मैं copy दे रहा हूं इसमें myself हो गया herself हो गया, himself हो गया अरिवासन में their sense हो गया यह खुद ही responsible जितने भी होते हैं फुद ही अपने आप से responsible होते हैं क्या कराते हैं आपको emphatic pronouns कराते हैं फिर है demonstrative pronoun और क्या है इसमें जना लिए आपको demonstrative pronoun क्या है आपको demonstrative pronoun में क्या है it is used to point towards singular or plural यह क्या है आपको singular और plural के लिए है जैसे में near तो this और such का use करते हैं क्या होगया डिमोस्टेटिव प्रोणाउंस को रूप में होगया फिर है आपको interrogative pronouns प्रस्ण वाल से इसको बोलते हैं जना लिए हम लोग से प्रस्ण पूछते हैं interrogative pronouns is used to being a sentence है ना जैसे में हूँ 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 मने कौन हूँ मने कौन हूँ मने किसका है यह अब्जेक्ट के रूप में जो होता है वाट हो गया हूँ हो गया वीच वाट मने होता है क्या पता है आपको हूँ मने होता है कौन ठीक है वीच मने होता है कौन सा या किस वाट मने क्या पता है आपको नहां आंको इते उसके बार हमको नहीं करते हैं यह क्लम किसका है वह लड़का है इस इस दब वाइए है यह लड़का हूं जिसे तुम में क्या किया था लडाए किया था हूं जो क्या कर रहा है आपर है अब ये भी है हूं का हूं लेकिन यह रेलेशन के रीजिळसत को रूप में उशकी है इन्टिर्व गया लेकिन वांगे मुठ में about चैन्टों से बीच में इस सटेबस में फूम जो होता है वह क्या करहा है आपको क्मेसरा पैदा कर्णा कर्रहा है की रीजिशन में होगा यह लाका हम कर विसमी जो मुझे से लाँ है क्या कर रहा है इसका वाक्टेव्र रिलेटिव प्रोनाउन्स हो गया क्या हो गया आपको खोडियटिव प्रोनाउन्स हो गया कि कि अढिए प्रोनाउंस और in deci Griff होता है जी इसके अंदर क्या करते है हम स्थे के बादे को नंबर के बारे में बता होते आ ठीक है जैसे में ego बहुत कम मात्रह मी क्या को क्या इसाथ को क्या मात्रा के बश्यों मतलबsin प्फूने कुछ लिटिल वाले में जिसको में नहीं सकता है और वाले मुझसको वाले मिलया समस्क्रारश नी एक रीटिन बात्भी थोड़ा वटा होता है जी लेकिन लिटिल कर सो श्रूप कर थे हैं वह उन魁ध सुटकरी है कि य उन झाल झाल झाल